चलिए स्टार्ट करते हैं अपना पार्ट फाइव एनसीईआरटी क्वेश्चंस, जिसमें हम देख रहे हैं अपने चैप्टर टू के बैक क्वेश्चंस ऑफ एनसीईआरटी। अभी तक हमने अपने ट्वेंटी क्वेश्चंस, फर्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चंस हम सारे डिस्कस कर चुके हैं। देखते हैं आज अपने ट्वेंटी वन टू ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस और हमारे एक दो पार्ट्स में और सारे हमारे चैप्टर टू के क्वेश्चंस खत्म हो जाएंगे। ठीक है, तो देखते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन, ट्राई करेंगे फटाफट और डिस्कस करते हैं फिर इसका सोल्यूशन। क्या क्वेश्चन है? A solution reacts with crushed egg shells to give a gas that turns lime water milky. अब क्या है हमारे पास, लाइम वाटर मिल्की कर देता है, ऐसा कोई सोल्यूशन है। और इन्होंने मेंशन क्या किया है यहाँ पे, एग शेल्स। अब आपको पता हो एग शेल्स मतलब ये किसकी बात कर रहे हैं, कैल्शियम कार्बोनेट की। और क्योंकि ये कार्बोनेट है तो कौन सी गैस रिलीज करेगा, ये हमारी गैस रिलीज करेगा सी ओ टू, क्योंकि ये क्या, इन्होंने क्या मेंशन किया है कि यहाँ पे लाइम वाटर मिल्की हो रहा है। इससे हमें क्या पता चला कि जरूर यहाँ पे कोई ना कोई कार्बोनेट प्रेजेंट है, है ना। अब यहाँ पे कैसे निकलेगी हमारी सी ओ टू गैस, जब हम इसकी रिएक्शन किससे करा सकते हैं, देखते हैं। पार्ट वन है हमारे पास N A C L option one, H C L, L I C L और के सी एल। अब देखो अगर हम इसकी रिएक्शन कराते हैं एच सी एल के साथ, ठीक है, तो यहाँ पे क्या रिएक्शन होगा, कैल्शियम क्या बना लेगा अपना क्लोरीन के साथ, कैल्शियम क्लोराइड। अब देखो H और सी ओ थ्री क्या होता है, अनस्टेबल कंपाउंड होता है, टूट जाएगा क्या क्या देने में, C O two gas along with water. और सी ओ टू तो आपको पता ही है, यहाँ पे कार्बोनेट है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस तो रिलीज होनी ही होनी है। तो यहाँ पे हमें क्या पता था, एग शेल्स का नाम लिया है उसने, तो हमें कैल्शियम कार्बोनेट की बात करनी ही थी और सी ओ टू भी रिलीज हुआ है तो हमने उसका रिएक्शन कराया है एसिड के साथ, giving our gases C O two along with calcium chloride. तो यहाँ पे जो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा option B, that is H C L. This is the first question. I hope आपसे ये क्वेश्चन हो गया होगा। Eggshells contain calcium carbonate. Important बात क्या रखनी थी, आपको पता होना चाहिए था कि एगशेल्स में क्या प्रेजेंट होता है, that is our calcium carbonate C A C O three, which reacts with H C L to give out C O two, which turns lime water milky. कैसे पता चलता है? सी ओ टू का जो हमारा केमिकल टेस्ट होता है वो यही होता है that it turns lime water milky. कैसे कर देती है ये लाइम वाटर को मिल्की? अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो हमारे पास क्या होता है, ये होता है lime water, C A O H whole twice. Calcium का हाइड्रोक्साइड जो होता है उसे हम बोलते हैं हमारा लाइम वाटर। जब हम इसमें क्या पास ऑन करते हैं, सी ओ टू पास ऑन करते हैं, तब हमारा कंपाउंड बनता है कैल्शियम कार्बोनेट, और सी ओ टू की प्रेजेंस की वजह से ये क्या हो जाता है, मिल्की अपीयरेंस हो जाता है, क्योंकि एक इनसॉल्यूबल वाइट कलर का प्रेसिपिटेट बन जाता है। इसलिए हम क्या बोलते हैं, C O two is always characterized by this presence of turning the lime water milky. ठीक है, क्लियर हो गया क्वेश्चन। देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। 10 ml of a solution. अब हमारे पास क्या है, दस ml हमने लिया है क्या, sodium hydroxide is found to be completely neutralized by eight ml।
क्वेश्चन देख के ना डरना नहीं है, जो जो इन्फॉर्मेशन हमें क्वेश्चन में मिल रही है उसे नोट डाउन करेंगे, ठीक है। पहली स्टेटमेंट पढ़ते ही हमने क्या देखा, NaOH है हमारे पास, कितना है, 10 ml है, लिख लिया हमने 10 ml। अब किसके साथ रिएक्ट कर रहा है, न्यूट्रलाइज करता है, न्यूट्रलाइज करता है तो एसिड होगा और बेस होगा। अब उन्होंने बता दिया बेस है हमारे पास 10 ml, साथ में हमने लिया अपना एसिड दैट इज HCl, कितना है 8 ml, यही हमारे पास है, है ना। अब अगर इसका न्यूट्रलाइजेशन होगा तो एसिड और बेस मिलके क्या बना देंगे, सॉल्ट, है ना। यहाँ से क्या बन जाएगा, नमक, NaCl along with water. यहाँ पे हमें क्या इंफॉर्मेशन दी गई कि अगर हमारे पास 10, हमारे पास क्या है, 10 ml बेस है तो वो 8 ml एसिड के साथ रिएक्ट करेगा ही करेगा। अब उन्होंने आगे क्या बोला, अगर उन्होंने 20 ml ले लिया है सेम सॉल्यूशन, 10 की जगह उन्होंने यहाँ पे क्या ले लिया, 20 ml ले लिया है ऑफ द सेम सॉल्यूशन। पूछ रहा है कि अब बताओ HCl का सॉल्यूशन हम कितना ले so as to completely neutralise the solution. देखो यहाँ पे हमने क्या करा, यहाँ पे हमने अपना 10 ml को डबल कर दिया, तो अब हमें यहाँ पे 20 ml अगर बेस चाहिए, 10 का हमने 20 ml कर दिया तो हमें 8 का भी कितना चाहिए होगा, 16, हमें इसको भी डबल करना पड़ेगा, 16 ml ऑफ हमें एसिड भी चाहिए होगा। 8 ml हमारे पास ऑलरेडी प्रेजेंट है, और कितना ऐड करें, 8 ml, क्योंकि हमारे साथ क्या था, 10 ml के साथ कितना चाहिए था, 8 ml। यहाँ पे इसको डबल किया 20 ml, तो यहाँ पे भी कितना रिक्वायर्ड होगा, 16 ml। अभी हमारे पास कितना प्रेजेंट है, अभी हमारे पास ऑलरेडी 8 ml प्रेजेंट है, और कितना चाहिए हमें, 4 ml नहीं, 8 ml will be the correct option, क्योंकि हमारी कौन सी रिएक्शन है ये, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, जिसमें क्या होता है, जिसमें हमारा बेस और एसिड कंप्लीटली एक दूसरे को न्यूट्रलाइज करके सॉल्ट का फॉर्मेशन कर देते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा, 8 ml। When the volume of NaOH is doubled, जब हमने NaOH का वॉल्यूम डबल किया है तो हमें एसिड का वॉल्यूम को भी डबल करना पड़ेगा, and hence our correct option will be 8 ml। Okay, देखते हैं अपना next question, which one of the following types of medicine is used for treating indigestion. अब ये क्वेश्चन तो बहुत बार देख चुके हैं, एंटासिड्स हम इसमें यूज करते हैं ना, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, क्योंकि हमें क्या हो जाती है, डाइजेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। एसिडिटी, एसिडिटी में क्या होता है, एसिडिटी में हमारे पास एक्सेस एसिड रिलीज होता है, जो हम इम्प्रॉपर क्या कर लेते हैं, फूड का इंटेक करते हैं, उससे क्या होता है, एक्सेस हमारा एसिड हो जाता है किसमें, स्टमक में। और अगर एक्सेस एसिड स्टमक में हो गया है तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या डालना पड़ेगा, हमें बेस डालना पड़ेगा। तो हम क्या यूज करते हैं उसके लिए, एंट एसिड्स हम यूज करते हैं, such as milk of magnesia and etcetera, जो भी हम सारी गैस्ट्रिक रिलेटेड मेडिसिन यूज करते हैं, ठीक है। तो indigestion is caused due to the excess of acid and the medicine used is the antacid.
Okay, now next question है हमारा, write word equations and then balance the following chemical equations. हमारे पास क्या है, इक्वेशंस गिवन है, हमें इन्हें फ्रेम करना है और फिर इन्हें बैलेंस करना है। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है। Dilute sulphuric acids react with zinc granules. हमारे पास क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड। रिएक्शन में क्या हो रहा है, एसिड के साथ हमारा कौन रिएक्ट कर रहा है, मेटल। H2 गैस रिलीज होगी, क्या बन जाएगा यहाँ पे product, ZnSO4 plus H2। यहाँ पे मेरे पास दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, बढ़िया बात है। यहाँ पे सल्फर दो है, यहाँ पे सल्फेट भी टू है, सब कुछ यहाँ पे बैलेंस्ड है ऑलरेडी। सेकेंड इक्वेशन देखते हैं अपनी, HCl के साथ कौन रिएक्ट कर रहा है हमारा, मैग्नीशियम रिबन। मैग्नीशियम रिबन हमारा रिएक्ट कर रहा है। दोबारा से वही रिएक्शन है, acid is reacting with metal, क्या बन जाएगा, H2 गैस रिलीज होगी और यहाँ पे MgCl2 प्लस हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन और दो क्लोरीन यहाँ प्रेजेंट है, तो यहाँ पे मैंने एक टू लगा दिया है और बस मेरी रिएक्शन क्या हो गई यहाँ पे, बैलेंस केमिकल इक्वेशन। कोई डाउट है तो पूछेंगे। बैलेंसिंग के तो हम बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स रिएक्शंस को बैलेंस कर चुके हैं, तो I don't think in basic reactions में कोई डाउट होने वाला है, है ना। थर्ड पार्ट देख लेते हैं अपना, dilute sulphuric acids react with aluminium powder. Aluminium की रिएक्शन करा रहे हैं किसके साथ, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ। एल्यूमिनियम क्या बनाएगा अपना, सल्फेट दिख रहा है एल्यूमिनियम को, है ना, तो क्या बनेगा एल्यूमिनियम का sulphate, Al2SO4 whole thrice, और दोबारा से क्या हो जाएगा H2 रिलीज, क्योंकि रिएक्शन कौन सी है, metal is reacting with acid giving up hydrogen gas that is colourless, odourless and burns with a pop sound. अब ये तो लर्न हो गया है हाइड्रोजन की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, colourless, odourless and burns with a pop sound whenever it is produced. ठीक है, इसको बैलेंस कैसे करोगे, दो एल्यूमिनियम मुझे दिखा, मैंने एक दो यहाँ लगा दिया, SO4 थ्री है, यहाँ मैंने थ्री लगा दिया, रिएक्शन क्या हो गई, बैलेंस केमिकल रिएक्शन हो गई। थर्ड पार्ट भी हमारा क्या हो गया, डन हो गया। देखते हैं अपना D part, dilute hydrochloric acid is reacting up with iron filings. ठीक है, तो क्या है यहाँ पे आयरन फाइलिंग्स लेंगे, HCl का रिएक्शन देंगे, again FeCl2 along with hydrogen, दो हाइड्रोजन है, दो क्लोरीन है, क्या करेंगे यहाँ पे टू HCl लगा देंगे, रिएक्शन क्या हो जाएगी, बैलेंस केमिकल रिएक्शन। बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है क्या, बहुत बेसिक है, आई डोंट थिंक कोई डाउट होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो जरूर मेंशन कर देगा, हम जरूर उसका रिप्लाई बैक करेंगे। ठीक है, देखते हैं अपना next question, last question of the session. Compounds such as alcohol and glucose also contain hydrogen and not categorized as acids. अब उनका क्वेश्चन क्या है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है, है ना, इस पे ध्यान देंगे थोड़ा सा।
हमारे पास क्या होते हैं, एसिड्स होते हैं। किसको बोलते हैं हम एसिड? भाई कौन है हमारा एसिड जो क्या देगा, जो हमें H प्लस दे देगा, है ना। इसका मतलब ये है क्या कि सबके पास, जिस जिसके पास क्या है, हाइड्रोजन है in their compound, in their compound, वो सारे ही एसिड होंगे क्या? अब हमारा क्वेश्चन है, जिस इसके फॉर्मूला में हाइड्रोजन आता है वो सारे भी हमारे क्या एसिड हैं या फिर एसिड यही होते हैं जो H प्लस देते हैं? यही हमारा क्वेश्चन है। तो हमने क्या बात करी, हमने देखा अल्कोहल को जाके, अल्कोहल का क्या स्ट्रक्चर था, हमने ले लिया C two H five O H. हमने देखा यहाँ पे हाइड्रोजन है, यहाँ पे हाइड्रोजन है, तो एसिड होना चाहिए था, बट ऐसा क्या होगा, उसने बोला एक्टिविटी करके बताओ, एक्टिविटी ले लेते हैं एक। हमने पूरा अपना क्या कराना है यहाँ पे, इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस कराएंगे, इलेक्ट्रिसिटी पास करा के देखते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस नहीं कराएंगे। हमने अपना ले लेना है यहाँ पे इथेनॉल, ठीक है, दो हम यहाँ पे अपनी इलेक्ट्रोड्स लगाएंगे, ठीक है, यहाँ हमने अपनी लगाई इलेक्ट्रोड्स और यहाँ पे इसका सर्किट बना लेंगे, ठीक है। सर्किट बना के ना हम यहाँ पे एक बल्ब अटैच कर लेते हैं। अगर ये बल्ब क्या करेगा, बल्ब कर गया हमारा ग्लो, इसका मतलब ये एसिड है हमारा अल्कोहल, और क्या करेगा ये आयंस प्रोड्यूस करेगा। अगर इसने H प्लस आयंस दे दिए, अगर इसने H प्लस आयंस दिए तो ये क्या होगा, एसिड की कैटेगरी में आएगा, और अगर इसने H प्लस आयंस दिए तो ये बल्ब को क्या करा देगा, ग्लो करा देगा। बट इस एक्टिविटी में हम क्या देखेंगे, जब हम यहाँ पे करंट पास कराते हैं सर्किट से अपना, यहाँ पे स्विच विच भी लगा देंगे, ठीक है, जब हम यहाँ पे अपना करंट पास कराएंगे तो ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। इससे क्या पता चलेगा कि जो हमारा इथेनॉल है ये H प्लस भी हमें नहीं देता। अगर ये H प्लस भी हमें नहीं देता तो ये एसिड भी हमारा नहीं होगा, क्योंकि एसिड क्या होते हैं, एसिड सिर्फ वही होते हैं जो हमें H प्लस देंगे, और अगर वो H प्लस देंगे तो वो कंडक्ट करेंगे करंट भी, और अगर वो करंट कंडक्ट करते हैं तो हमारा क्या हो जाता है, यहाँ पे बल्ब हमारा ग्लो कर जाता, ठीक है। तो इस एक्टिविटी को हम यहाँ पे एलेबोरेट कर देने वाले हैं। देख सकते हैं आप पूरा setup. Activity to show that alcohols and glucose are not acids. क्या क्या लिया है हमने, dilute solution of ethanol, dilute solution लिया है हमने, इथेनॉल ले लिया, या फिर आप ग्लूकोज भी ले सकते हो। बीकर लिया है एक, ये रहा पूरा हमारा एक बीकर, इलेक्ट्रोड्स लिए हैं, बल्ब लगा दिया, की लगा दी, पूरा सेटअप यहाँ पे एपरेटस में पूरी एक्टिविटी हमें शो करके बता दी है। कंक्लूजन क्या होगा इसका कि बल्ब ग्लो यहाँ पे नहीं करेगा। Now take a beaker, place two electrodes, connect the electrodes, pour ethanol and see if the bulb glows. Conclusion is that bulb will not glow, indicating that H plus यहाँ पे हमारा क्या नहीं हो रहा है, प्रोड्यूस नहीं हो रहा है। That means these are not the acids. So ये थे हमारे आगे के 5 क्वेश्चंस। नेक्स्ट सेशन में लाते हैं अपने बाकी के बचे questions. Till then stay tuned with our channel and I will see you in the next video. Thank you so much.